हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका कुकिंग एंड हेल्थ केर आइडियास पर आज हम लोग अपनी केचिन में बनाने जा रहे हैं पालक आलू की सबजी इसके लिए गैस पर हमने कड़ाई चड़ा ली है और कड़ाई में हम लोग डालेंगे एक चम्मच ऑईल मस्टर्ड ऑईल कर लिया है आपके पास जो यूज करते हुआ हो डाल दीजे अब हम लोग डालेंगे कोईल हो जाने के बाद में इसमें जीरा और एक पिंच हींकी डालेंगे गैस को हमने कर लिया है मीडियम फ्लेम पर और देखे आउल हम लोग का हो गया है इसमें जीरा डाल देंगे अब हम लोगों ने एक मीडियम साइज की कट करके लिया है और दो हरी मल्ट को भी कट करके लिया है तो इसमें हम लोग डाल देंगे क्याज हो गई है मुन कर रेडी इसको लाइब गोल्डन कलर की हो जाएंगे मिल्च को आप अपने स्वारत अम्तार डाल सकते हैं कम जादे आपको जैसा अपने पको भी साइब केसा बसंदल कऱों आप उसनी जादी के बना रहें क्थी land अपने वस्वहत हो जाता है तो हम लोग यहाँ पर लाल मिस्टना यूज़ करके हरी मिस्टी यूज़ करेंगे यह के प्याज बुनकर रेडी होने लगी है यह प्याज बुनकर रेडी हो गई है इसमें हम लोग स्वाद अमसार नमक डाल देंगे और ये छोटी चम्मत से भरके हम लोग फल्दी पाउडर डालेंगे इसको मिस्ट कर देंगे और अब हम लोग इतने डालेंगे आलू जो उमनों ने कट करके रखेते दो मीडियम ताइस के आलू उमने कट करके रखेते इसको मिस्ट कर देंगे कर दिया है कि यह लिख हो गए है कि यस्टे से खला के अब हम लोगों ने जो पालक वाश करके और इसको कट करके रखा है वो हम लोग इसमें डालेंगे और अब इसको मिक्स कर देंगे अब हम लोग इसको पकाएंगे जब तक पकाएंगे जब तक ही हम लोगों के आलू सौफ ना हो जाएंगे पिसली गैस को स्लो तो मीडियम करके हम लोगो इसको पटाते हैं जीजे भाजी पक कर हम लोगों की रेडी हो गई है अब हम लोग इसको एक बाउल में सर्फ कर देती है जीजे हमने भाजी को बाउल में सर्फ कर दिया है टेस्ट में बहुत अच्छी लगती है ट्राइ जरूर करिए यदि आपको आज की आलू पालक की रेसिपी पसंद आती है तो मुझे कमेंट में बताइए मेरे आने वाले वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को करिए सब् आइकन को करिए प्रेज थेंक यू